Hello guys, welcome to innovative classes. Friends, आज हम लोग jtet में पूछे गए प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन में, ठीक है, ये 2012 का क्वेश्चन हम लिए हुए हैं और उसमें cdp का क्वेश्चन आज हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट jtet का एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है ये, क्योंकि इसको अगर आप लोग पूरा देख लेते हैं तो आप लोग को पता चल जाएगा कि jtet किस टाइप के क्वेश्चन पूछता है। तो ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, पहला नंबर का क्वेश्चन है, जब बच्चा फेल होता है तो इसका तात्पर्य है कि, ठीक है, बच्चा फेल हुआ तो इसका क्या तात्पर्य है। तो देखिए ऑप्शन है, बच्चे ने उत्तरों को सही तरीके से याद नहीं किया, या फिर बच्चे को प्राइवेट ट्यूशन लेनी चाहिए, या फिर व्यवस्था फेल हुई, या फिर बच्चा पढ़ाई के लिए योग्य नहीं है। ठीक है, देखिए अभी के समय में बच्चा का कोई भी दोष देना सही नहीं माना जाएगा, ठीक है। जैसे कि बच्चा पढ़ाई के लिए योग्य नहीं है, ये बात तो बिल्कुल गलत है। बच्चा बिल्कुल योग्य है पढ़ने के लिए, ये तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। बच्चा देखिए अभी जो cdp है इसमें बच्चा को कोई भी दोष नहीं देना है, जो दोष है टीचर का हो सकता है या फिर व्यवस्था जो है उसका हो सकता है, लेकिन बच्चे का कोई दोष नहीं है। बच्चा बिल्कुल योग्य है पढ़ने में, ठीक है। बच्चे को प्राइवेट ट्यूशन लेनी चाहिए थी, ये भी गलत बात है। ट्यूशन जरूरी नहीं है लेना है, ये सब जो है नेगेटिव वर्ड है, ये सब ध्यान रखिएगा। और देखिए बच्चे ने उत्तरों को सही तरीके से याद नहीं किया, ये भी तो गलत ही बोल रहा है ना। बच्चे ने सही से याद नहीं किया, हम क्या बोले कि बच्चे को दोष देना ही नहीं है कि उसने याद नहीं किया, वो पढ़ने लायक नहीं है या योग्य नहीं है, ये सब बिल्कुल गलत बात है, ठीक है। अगर बच्चा फेल हुआ तो इसका अर्थ क्या हुआ कि पूरी व्यवस्था ही फेल हो गई है, उसको पढ़ाने वाले स्कूल या टीचर जो है वो फेल हुए हैं, बच्चा फेल नहीं हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है फ्रेंड्स, शिक्षण से अधिगम पर बल देने वाला परिवर्तन हो सकता है, ठीक है। शिक्षण से अधिगम मतलब सीखने के लिए कौन सा परिवर्तन हो सकता है? बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपना कर, हाँ देखिए अभी का जो समय है अभी बाल केंद्रित ही चलता है, यानी कि मतलब बालक को ही केंद्र मानना है, ठीक है, बालक के ही अनुसार सब कुछ करना है। देखिए दूसरा ऑप्शन है कि रटने को प्रोत्साहित करके, नहीं रटना बिल्कुल नहीं है, रटाना नहीं है, ये बिल्कुल नेगेटिव वर्ड है। जहां भी रटने वाला वर्ड दिखे आप लोग को उसको सीधे काट दीजिए, क्योंकि वो हो ही नहीं सकता है। रटना एकदम नहीं है, रटाना नहीं है, ठीक है। अग्र शिक्षण की तकनीक अपनाकर या फिर परीक्षा परिणाम, देखिए ये जो परिणाम होता है, रिजल्ट हो गया, ये सब नहीं होता है, ठीक है, ये सब सही नहीं है। अग्र शिक्षण यानी कि जो टीचर है अपने अनुसार पढ़ाएगा, तो ये भी गलत बात है। हम लोग को किसके अनुसार चलना चाहिए? बच्चे के अनुसार, बच्चा कैसा सीख रहा है, ठीक है, उसका सीखने का स्पीड क्या है, उसके अनुसार टीचर को एडजस्ट करना चाहिए। यानी कि यहाँ पे सही जो सबसे करेक्ट आंसर जो है वो वन नंबर है, बाल केंद्रित, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, बीजों का अंकुरन संकल्पना के शिक्षण की सबसे प्रभावी पद्धति है। बीजों का अंकुरन संकल्पना जो है उसको अगर हम लोग को कॉन्सेप्ट सिखाना कि बीज कैसे अंकुरित होता है, तो देखिए पहला ऑप्शन है विद्यार्थी द्वारा पौधों के बीज बोना और उसके अंकुरन के चरणों का अवलोकन करना। टू नंबर में है श्यामपट्ट पर चित्र बनाना और वर्णन करना, बीज की वृद्धि के चित्र दिखाना या विस्तृत व्याख्या करना। देखिए अगर हम लोग को बीजों का अंकुरन के बारे में समझाना है बच्चे को तो ये सारा ऑप्शन सही लग रहा है, ठीक है ना, ये सारा ऑप्शन जो है सही लग रहा है, लेकिन सबसे सही यहाँ पे देखिए ऑप्शन ये क्वेश्चन में बोला गया है कि सबसे प्रभावी कौन सा होगा। देखिए टीचर व्याख्या भी करता है, आ, दाने को यानी बीज को दिखा के भी उसका चित्र भी बना के बता सकते हैं बच्चे को, लेकिन सबसे सही होगा कि बच्चा खुद करे, ठीक है। विद्यार्थियों द्वारा पौधे के बीज बोना और उसके अंकुरन के चरणों का अवलोकन करना, यानी बच्चा खुद कर रहा है, ठीक है। अगर खुद करके सीख रहा है, देख रहा है बीज बोने के बाद कैसे अंकुर निकला उससे, तो ये सब चीज़ जो है ये ज़्यादा सही है, क्योंकि बच्चा खुद करके सीख रहा है। जो खुद करके सीखता है ये सबसे अच्छा माना जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर फोर है समावेशी शिक्षा। देखिए समावेशी शिक्षा क्या होता है, जिसमें सभी टाइप के बच्चे, गरीब, अमीर, विकलांग, जो भी है सब मिल के पढ़े, उसी उसी टाइप का शिक्षा को समावेशी शिक्षा कहा जाता है। तो समावेशी शिक्षा क्या करता है, कक्षा में विविधता का उत्सव मनाती है। हाँ मना सकते हैं, अलग-अलग टाइप के बच्चे हैं तो सबका उत्सव मनाएगा, सही है। आगे है दाखिले संबंधी कठोर प्रक्रिया, कठोर प्रक्रिया को बढ़ावा दिया जाएगा, नहीं, ये नहीं होगा। तथ्यों की शिक्षा से संबंधित है या फिर हाशिए पर स्थित वर्गों से शिक्षकों को सम्मिलित करने से संबंधित। हाशिए पर स्थित वर्ग का मतलब है जो उपेक्षित वर्ग है, या हम लोग बोल सकते हैं कि जो पिछड़े वर्ग है, छोटी जाति है, ऐसे ये सब वर्ड तो यूज करना नहीं चाहिए, लेकिन अगर वैसे वर्गों से शिक्षक आ रहे हैं, देखिए यहाँ पे शिक्षक का बात कर रहे हैं, शिक्षक से हम लोग को कोई मतलब नहीं है, ठीक है। हम लोग यहाँ पे सिर्फ बच्चे के ऊपर देखेंगे, शिक्षक कौन सा ई में आ रहा है, कौन सा कैटेगरी का टीचर है, उससे हम लोग को मतलब नहीं है, ठीक है। यहाँ बच्चे के ऊपर देखना है। तो कक्षा में जो विविधता रहेगा, यानी बच्चे अलग-अलग टाइप के होंगे, उसका, उसका उत्सव मनाएंगे तो ये सही होगा, ठीक है। टीचर अलग-अलग टाइप के आएंगे, अलग-अलग जाति के आएंगे, ठीक है, इससे हम लोग को मतलब नहीं है, ठीक है। समावेशी शिक्षा में बच्चे के ऊपर देखना है हम लोग को, टीचर के ऊपर नहीं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सा वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। वस्तुनिष्ठ का मतलब होता है ऑब्जेक्टिव टाइप, तो इनमें से ऑब्जेक्टिव टाइप कौन सा है? लघु उत्तर, उत्तरात्मक प्रश्न। देखिए शॉर्ट आंसर वाला तो ऐसे भी ऑब्जेक्टिव नहीं है, जैसे अभी हम लोग जो पढ़ रहे हैं ये भी ऑब्जेक्टिव है। देखिए चार में से एक को टिक करना पड़ रहा है, ये ऑब्जेक्टिव है ना। इस तरह मुक्त उत्तर वाला ये भी नहीं होगा, ठीक है। सत्य असत्य, देखिए सत्य असत्य ऑब्जेक्टिव हो सकता है, ठीक है। ऑप्शन है ना कि सत्य चुनना है या असत्य चुनना है, तो ये हो सकता है ऑब्जेक्टिव, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है ये करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रगतिशील शिक्षा की विशेषता? देखिए प्रगतिशील शिक्षा, तो देखिए पहला ऑप्शन है केवल प्रस्तावित पाठ्य पुस्तकों पर आधारित नहीं। देखिए जो पाठ्य पुस्तक प्रस्तावित है सिर्फ उसी के ऊपर हम लोग उसी से आधारित शिक्षा नहीं, सिर्फ पुस्तकों तक नहीं रहना है, बाहरी जीवन में भी देखना है, ठीक है। बाहरी जीवन से भी बच्चों को अवगत कराना है, तो सिर्फ पाठ्य पुस्तक तक ही पढ़ाई सीमित नहीं है, तो ये तो होगा ही नहीं। परीक्षाओं में अच्छे अंक, देखिए मार्क्स ये सब जो है ना नेगेटिव वर्ड है, कितना नंबर ला रहा है बच्चा, ग्रेड उसको दे रहे हैं, ये सब अच्छा बात नहीं है, तो ये भी नहीं होगा। उसके बाद बार बार ली जाने वाली देखिए परीक्षा, ये भी नहीं होगा। समय सारणी और बैठने की व्यवस्था में लचीलापन, लचीलापन यानी फ्लेक्सिबिलिटी, यानी कि समय सारणी जो टाइम, टाइम पीरियड है उसको चेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं, बैठने की व्यवस्था, ये सब चीज़ हो सकता है, ठीक है। मतलब अगर प्रगतिशील शिक्षा है तो उसमें हम लोग थोड़ा चेंज कर सकते हैं, कुछ अच्छा चीज़ कर सकते हैं, यानी यहाँ पे जो सही आंसर है ये फोर वाला ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षक प्रश्न पत्र बनाने के बाद यह जांच करता है कि क्या प्रश्न परीक्षण के विशिष्ट उद्देश्यों की परीक्षा ले रहे हैं, वह मुख्य रूप से प्रश्न पत्र के की खाली जगह के बारे में चिंतित है। मतलब टीचर जो है प्रश्न पत्र बनाया यानी क्वेश्चन बनाया और चेक करता है कि उसका विशिष्ट उद्देश्य की परीक्षा ले रहे हैं, तो वो मतलब चेक कर रहा है कि वो किस चीज़ के बारे में चिंतित है, मतलब वो क्या देखेगा क्वेश्चन में। तो देखिए ऑप्शन क्या क्या है वो देखिए। पहला ऑप्शन है संपूर्ण विषय वस्तु को शामिल करने या प्रश्नों के प्रकार या विश्वसनीयता या वैधता। देखिए वैधता और विश्वसनीयता तो होना चाहिए, लेकिन अगर सही हम लोग आंसर देखें तो यहाँ पे संपूर्ण विषय वस्तु को शामिल करना, यानी कि जितना चीज पढ़ना है सब कुछ उसमें क्वेश्चन में होना चाहिए, यानी सही जो है ये वन नंबर होगा, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर एट है, विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र का यह दृढ़ विश्वास है कि, क्या विश्वास है? तो ऑप्शन देखिए, शिक्षार्थियों को स्वतंत्र रूप से तर्कना नहीं करनी चाहिए, ये तो गलत बोल दिया। तर्क क्यों नहीं करना चाहिए, तर्क वितर्क तो करना चाहिए बच्चे को, तो ये तो गलत हो गया, ये तो होगा नहीं, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू है, बच्चे स्कूल से बाहर क्या सीखते हैं, यह अप्रासंगिक है। देखिए सीखना सिर्फ स्कूल में ही नहीं है, स्कूल के बाहर भी बच्चे सीखते हैं, खेल के मैदान में सीखते हैं, घर में सीखते हैं। तो यहाँ पे बोल दे रहा है कि जो स्कूल से बाहर सीख रहा है वो अप्रासंगिक है, यानी कि सही नहीं है, ये तो गलत बात है।
सिर्फ स्कूल में ही सही चीज़ थोड़ी सीखता है, बाहर भी तो सीखता है, तो ये भी तो गलत है। फिर है शिक्षार्थियों के अनुभव तथा प्रत्यक्ष महत्वपूर्ण होते हैं। देखिए शिक्षार्थियों के अनुभव, अनुभव बहुत जरूरी है। टी जो स्टूडेंट है वो कैसा अनुभव कर रहे हैं, खुद करके कुछ सीख रहे हैं, तो ये ज़्यादा जरूरी है, तो ये जो है करेक्ट है, ठीक है। ऑप्शन नंबर फोर है एक शिक्षक को हमेशा कक्षा कक्ष के अनुदेशन का नेतृत्व करना चाहिए, नहीं ये भी नहीं होगा, ठीक है, हमेशा नहीं करना चाहिए, समय समय पर चेंज भी करना चाहिए, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है ये ज़्यादा करेक्ट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है विद्यालय आधारित आकलन मुख्य रूप से किस सिद्धांत पर आधारित है, ठीक है। तो देखिए विद्यालय आधारित जो आकलन है किस चीज पर, किस सिद्धांत पर आधारित है, तो ऑप्शन देखते हैं। देखिए पहला ऑप्शन है बाह्य परीक्षकों की अपेक्षा शिक्षक अपने परीक्षार्थियों की क्षमताओं को बेहतर जानते हैं। ये बात तो सही बोला जा रहा है कि बाहर से जो आते हैं, ठीक है, बाहर से जो परीक्षक आते हैं उनसे ज़्यादा जो टीचर है बच्चे के वो उनको ज़्यादा जानते हैं, ये तो सही बात है, ये तो सही है। आगे है कि किसी भी कीमत पर विद्यार्थियों को अच्छे ग्रेड, देखिए ग्रेड देना ये सब अच्छा बात नहीं है, ठीक है, ये सब नेगेटिव वर्ड है, ये सब हो ही नहीं सकता है। विद्यालय बाह्य परीक्षा निकायों की अपेक्षा ज़्यादा सक्षम है, बोल रहा है कि विद्यालय जो है वो बाह्य परीक्षा निकायों की अपेक्षा ज़्यादा सक्षम है, ये हम लोग बोल नहीं सकते हैं कि विद्यालय जो है ज़्यादा सक्षम है, ये चीज़ तो नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। आकलन बहुत किफ़ायती, मित वही होना चाहिए, जो आकलन हम लोग कर रहे हैं बच्चा का वो किफ़ायती, ये सबसे मतलब नहीं है हम लोग को सस्ता होना चाहिए, महंगा होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे सही वर्ड या हम लोग जो पॉजिटिव है आंसर उसी को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये जो बोल रहा है कि जो टीचर है, और ऊपर से देखें यहाँ विद्यालय आधारित आकलन है, विद्यालय पर हो रहा है, तो ये हम लोग बोलेंगे कि विद्यालय के जो टीचर है वो अपने स्टूडेंट को ज़्यादा जानेंगे ना बाहर से आने वाले लोगों से, तो यहाँ पे यही सही होगा कि शिक्षक अपने शिक्षार्थियों की क्षमता को बेहतर जानते हैं, टीचर जानता है कि उसका स्टूडेंट को कितना आता है कितना नहीं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन है शिक्षार्थी व्यक्तिगत भिन्नता प्रदर्शित करते हैं, अतः शिक्षक को, देखिए जितने भी शिक्षार्थी हैं यानी कि स्टूडेंट हैं वो अलग-अलग भिन्नता यानी कि इंडिविजुअल डिफरेंस दिखाते हैं, तो अतः शिक्षक को, शिक्षक को क्या करना चाहिए, सीखने के लिए विविध अनुभवों को उपलब्ध कराना चाहिए। हाँ ये तो सही बोला जा रहा है कि अलग-अलग तरह का अनुभव उन लोग को देना चाहिए। फिर एक कठोर अनुशासन, देखिए ये सब नहीं होना चाहिए, कठोर ये सब तो होना ही नहीं चाहिए। परीक्षाओं की संख्या, परीक्षा भी नहीं, और अधिगम की एक समान गति, एक समान गति नहीं होना चाहिए, ठीक है। गति अलग-अलग होना चाहिए क्योंकि अलग-अलग बच्चे जो हैं अलग-अलग टाइप से या अलग-अलग गति से सीखते हैं, तो सब बच्चे के लिए गति सेम नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन जो है वो ज़्यादा करेक्ट है कि सीखने के लिए अलग-अलग टाइप का अनुभव उपलब्ध कराना चाहिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत है? <clears throat> तो देखिए विकास का सिद्धांत क्या है कि सभी की विकास दर समान नहीं होती है। तो ये बात तो सही बोल रहा है कि सभी की विकास दर समान नहीं है, सबका अलग-अलग होता है, ठीक है, जितने भी लोग हैं सबका तो विकास दर अलग-अलग होता है। तो ये तो सही बोल रहा है कि समान नहीं होता, यानी ये वो ये जो है ऑप्शन नंबर वन तो करेक्ट है। बाकी देख लेते हैं कि विकास हमेशा रेखीय होता है। रेखीय होने का मतलब क्या है कि एक जैसा चलता है। जैसे कि मान लेते हैं कि विकास एक रेखीय कहने का मतलब है कि सीधा चलता है, ऐसा थोड़ी होता है। विकास क्या होता है, पहले बढ़ता है, फिर कम भी हो सकता है, फिर बढ़ेगा, फिर कम होगा, मतलब इस तरह से होके वक्र की जैसा चलता है, सरल रेखा नहीं होता है, ठीक है ना। उसके बाद यह निरंतर चलने वाली प्रक्रिया नहीं है। देखिए नहीं डाल के गड़बड़ कर दिया है ना, यह निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। विकास जो है जन्म से लेकर मृत्यु तक चलते रहता है, तो ये भी जो बात है गलत बोल दिया है। उसके बाद विकास की सभी प्रक्रियाएं अंतर संबंधित नहीं है। देखिए फिर से नहीं डाल दिया, ये नहीं नहीं रहता यहाँ पे तो फिर सही हो जाता है, तो ये भी गलत हो गया। विकास की सभी प्रक्रियाएं जो है संबंधित है एक दूसरे से, तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर वन है वो करेक्ट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, मानव विकास को क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है जो है क्या क्या है। देखिए मानव विकास को कितने क्षेत्रों में विभाजित किया गया है, तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन है शारीरिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक, सामाजिक। फिर दूसरा में संवेगात्मक, संज्ञानात्मक, आध्यात्मिक। देखिए आध्यात्मिक तो होता नहीं है, ठीक है, आध्यात्मिक नहीं होता है। उसके बाद मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और शारीरिक, या फिर शारीरिक आध्यात्मिक। देखिए आध्यात्मिक यहाँ भी डाल दिया, ये तो होगा नहीं। तो देखिए यहाँ पे जो है मनोवैज्ञानिक होता है, संज्ञानात्मक होता है, संवेगात्मक विकास भी होता है और शारीरिक विकास तो होता ही है। तो ये तीन जो ऑप्शन नंबर थ्री है वो करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षिका पाठ्य पुस्तक और फल सब्जियों के कुछ चित्रों का प्रयोग करती है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, और अपने विद्यार्थियों से चर्चा करती है, ये अच्छा बात है। विद्यार्थी इस जानकारी को अपने पूर्व ज्ञान से जोड़ते हैं और पोषण की संकल्पना सीख को सीखते हैं। यह उपागम डैश पर आधारित है। तो इस तरह से जो सिखा रही है शिक्षिका, तो वो किस उपागम, कैसा उपागम है? तो देखिए अधिगम से शास्त्रीय अनुबंधन है या पुरन पुनर्बलन के सिद्धांत पर है या अधिगम के सक्रिय अनुबंधन में है या ज्ञान का निर्माण में है। तो देखिए यहाँ पे अभी ज्ञान का निर्माण किया जा रहा है, ठीक। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, जब बच्चे की दादी उसे उसकी माँ की गोद से लेती है तो बच्चा रोने लगता है।
बच्चा डैश के कारण रोता है। बच्चा क्यों रोता है? अपनी माँ, जब दादी माँ के गोद से बच्चे को लेती है तो बच्चा रोने लगता है, इसका क्या कारण है? तो देखिए इसमें क्या कारण है, यहाँ पे होगा उसका वियोग, यानी अलग हो गया ना अपनी माँ से, तो ये दुश्चिंता, इसको इंग्लिश में बोलते हैं सेपरेशन एंजाइटी, ठीक है। तो यहाँ पे वियोग हो गया ना उसकी माँ से, इसीलिए बच्चा रो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण से तात्पर्य, समाजीकरण यानी सोशलाइजेशन, तो उससे क्या तात्पर्य है? अपने सामाजिक मापदंड बनाना, या समाज में बड़ों का सम्मान करना, या सामाजिक वातावरण में अनुकूलन और समायोजन, या सामाजिक माप मानदंडों का सदैव अनुपालन करना। तो देखिए जो सबसे करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर थ्री है, ठीक है, सामाजिक वातावरण में अनुकूल और समायोजन, ठीक है। सिक्सटीन नंबर में राज्य स्तर की एक एकल गायन प्रतियोगिता के लिए विद्यार्थियों को तैयार करते समय एक विद्यालय लड़कियों को वरीयता देता है, ठीक है। देखिए सिंगिंग कंपटीशन होने वाला है, उसमें क्या किया जा रहा है, एक स्कूल द्वारा सिर्फ लड़की लोग को चुना जा रहा है या उन लोग को ही वरीयता दिया जा रहा है। तो ये क्या दिखा रहा है? तो देखिए ये क्या दिखा रहा है, ये दिखा रहा है लैंगिक पूर्वाग्रह, ठीक है। लैंगिक पूर्वाग्रह का मतलब है कि जैसे पहले से ही चलता आ रहा है कि ये काम सिर्फ लड़कियां कर सकती है, ये काम सिर्फ लड़के कर सकते हैं। जैसे कि बाइक चलाने के बात हो तो उसमें सिर्फ लड़का को ही बोला जाता है, मतलब उनका धारणा है कि ये काम लड़की का, खाना बनाने का काम में ज़्यादा क्या होता है, लड़की को बोला जाता है। तो ये सब क्या है, लैंगिक पूर्वाग्रह, यानी बहुत पहले से चलता आ रहा है वो बात कि ये काम लड़की कर सकती है, ये काम लड़का कर सकता है, या लड़की का है और लड़का का ये काम है। तो इसी को कहा जाता है लैंगिक पूर्वाग्रह कि जो सिंगिंग है यानी गाना जो है वो लड़की ही अच्छा कर सकती है, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो ये बात सही नहीं है, लड़के भी गा सकते हैं, ठीक है। उसी तरह बाइक चलाने का बात अगर है तो लड़कियां भी बाइक चला सकती है, मेहनत का काम भी कर सकती है। तो ये सब क्या है, लैंगिक पूर्वाग्रह, जेंडर बायस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाइगोत्स्की बच्चे के सीखने में निम्नलिखित में से किस कारक की महत्वपूर्ण भूमिका पर बल देते हैं? तो वाइगोत्स्की जो है वो किस पर बल देते हैं, आनुवांशिक पर, नैतिक पर, शारीरिक पर या सामाजिक पर? तो देखिए आप लोग पढ़े होंगे वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत। तो देखिए जिस प्रकार जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया है, कोलबर्ग ने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है, उस तरह वाइगोत्स्की ने सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे वाइगोत्स्की के अनुसार पूछा गया तो उन्होंने सामाजिक, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर फोर जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट एटीन नंबर में एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों की विभिन्न अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए एक वैविध्यपूर्ण कार्यों का उपयोग करती है। अच्छा बात है, अलग-अलग टाइप का काम करती है टीचर, ठीक है।
तो वह डैश से प्रभावित है। तो वो किससे प्रभावित है? कोलबर्ग के नैतिक विकास से, गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत से, या वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत से, या पियाजे के संज्ञानात्मक विकास से। देखिए ये सब हम अभी अभी आप लोग को बताएं। तो देखिए वो अलग अलग, देखिए क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि वो अलग अलग वैविध्यपूर्ण, ठीक है, वैविध्यपूर्ण, वैविध्यपूर्ण का मतलब है कि अलग अलग टाइप का। तो देखिए यहाँ पे जो सही है वो होगा गार्डनर का, गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत, ठीक है, क्योंकि गार्डनर ने बताया है कि जो बच्चे होते हैं अलग अलग टाइप से सीखते हैं, यानी अलग अलग उनका बुद्धि होता है। किसी का शारीरिक बुद्धि ज़्यादा होता है, किसी का स्थानिक, किसी का तार्किक, मतलब कोई मैथ में अच्छे हैं, कोई संगीत में अच्छे हैं, इस तरह से अलग अलग टाइप का होता है। तो सबके लिए अलग अलग टाइप से सीखना ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ पे जो टीचर जो कर रही है वो किसके अनुसार चल रही है? गार्डनर के अनुसार चल रही है, यानी कि वो गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत से प्रभावित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षिका अपने आप से कभी भी प्रश्नों के उत्तर नहीं देती है। मतलब टीचर जो है खुद से आंसर नहीं बताती है, वह अपने विद्यार्थियों को उत्तर देने के लिए समूह चर्चाएं और सहयोगात्मक अधिगम अपनाने के लिए प्रोत्साहित करती है। मतलब वो आंसर खुद नहीं देती है, बच्चा लोग को खुद उसमें बात करके, चर्चा करके खुद से आंसर लाने का कोशिश करवाती है। तो यह उपागम डैश के सिद्धांत पर, देखिए ये किसके आधार, किसके उपागम के सिद्धांत पर है? तो अनुदेशात्मक सामग्री का उचित संगठन या अच्छा उदाहरण प्रस्तुत करना और भूमिका प्रतिरूपण बनाना या सीखने की तत्परता, तत्परता या सक्रिय भागीदारी। तो देखिए यहाँ पे सक्रिय भागीदारी जो है, बच्चे खुद इन्वॉल्व हो रहे हैं ना, तो खुद अगर इन्वॉल्व हो रहे हैं यानी कि वो खुद भागीदारी कर रहे हैं, तो ये ज़्यादा सही है और बच्चे ऐसे में ज़्यादा सीखते हैं। अगर वो खुद उस चीज़ में भागीदार हैं तो वो चीज़ को खुद सीखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक से संबंधित अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है? देखिए क्वेश्चन बोल रहा है कि शिक्षक से संबंधित है, ठीक है, स्टूडेंट से नहीं, शिक्षक से। तो देखिए बैठने की उचित व्यवस्था नहीं, इससे ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा बैठने से। शिक्षण अधिगम संसाधनों की उपलब्धता, यानी कि शिक्षण अधिगम का जो संसाधन है, जो जो चीज़ से सीखने में मदद मिलती है वो सारे चीज़, वे सारे संसाधन, या फिर विषय वस्तु या अधिगम अनुभवों की प्रकृति, या फिर विषय वस्तु की में प्रवीणता। देखिए यहाँ टीचर से रिलेटेड बोल रहा है, टीचर से संबंधित है, तो टीचर से संबंधित ये है कि वो विषय वस्तु पर कितना प्रवीण है, यानी कि वो कितना जानता है, टीचर अपने विषय को, अपने सब्जेक्ट को कितना जानता है, उसमें उसकी कितनी प्रवीणता है, ये ज़्यादा सही है, ठीक है। ये ज़्यादा डिपेंड करेगा कि टीचर क्या है, ठीक है। अगर टीचर में प्रवीणता नहीं है, उसको सारे संसाधन भी मिल जाए, सब सुविधा मिल जाए, फिर भी वो अच्छे से नहीं पढ़ा पाएगा, क्योंकि उसको पता ही नहीं है कि पढ़ाना क्या है। तो प्रवीणता सबसे ज़्यादा ज़रूरी है टीचर के लिए, ठीक है ना।
ट्वेंटी वन नंबर में है, कोलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। कैसे? टीचर जो है बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कैसे कर सकता है? तो धार्मिक शिक्षा को महत्व देकर, या व्यवहार में स्पष्ट नियम बनाकर, या नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके, या, या कैसे व्यवहार किया जाना है इस पर कठोर निर्देश देकर। तो देखिए अभी हम आप लोग को बताए थे जो कोलबर्ग है उन्होंने कौन सा सिद्धांत दिया है, नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है ना। तो यहाँ पे नैतिक वर्ड ही आएगा, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके, ठीक है। नेक्स्ट है, छोटे शिक्षार्थियों को यानी छोटे बच्चों को कक्षा कक्ष में समवयस्कों के साथ अंतःक्रिया करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, जिससे मतलब समवयस्कों यानी कि जो उनसे सीनियर है, छोटे बच्चों को सीनियर यानी बड़े क्लास के बच्चों के साथ बैठने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, जिससे क्या होगा, अगर एक साथ छोटे बच्चे और बड़े बच्चे एक साथ बैठ के एक साथ पढ़ेंगे तो इससे क्या फायदा है। तो पहला ऑप्शन है कि वे एक दूसरे से प्रश्नों के उत्तर सीख सकें, ना ये नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अगर वन क्लास का बच्चा है वो बैठेगा एट क्लास के बच्चे के साथ, तो वन क्लास का अलग होता है, एट क्लास का अलग होता है, तो एट वन क्लास का बच्चा क्या सीखेगा, एट क्लास का क्वेश्चन आंसर थोड़ी सीख पाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर टू में बोल रहा है कि पाठ्यक्रम को बहुत जल्दी पूरा किया जा सके। ये भी जरूरी नहीं है कि अलग-अलग क्लास के बच्चों को एक साथ बैठा दे तो जल्दी जो सिलेबस है वो कंप्लीट होगा, ये तो नहीं है। उसके बाद वे पढ़ने के दौरान सामाजिक कौशल सीख सके, हाँ ये होगा, सामाजिक कौशल सीखेंगे बच्चे जो है, अपने से बड़ों के साथ बैठेंगे, बड़े बच्चों के साथ, तो उनके साथ व्यवहार करना सीखेंगे, यानी उनका सामाजिक कौशल विकसित होगा, ठीक है। शिक्षा, ऑप्शन नंबर फोर है, शिक्षक कक्षा कक्ष को बेहतर तरीके से नियंत्रित ना, नियंत्रित नहीं कर सकते, ठीक है। अलग-अलग क्लास का बच्चा को एक साथ बैठाएंगे तो कंट्रोल करना और मुश्किल होगा। तो यहाँ ऑप्शन नंबर जो थ्री है ये ज़्यादा करेक्ट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, जब एक निर्योग्य बच्चा पहली बार विद्यालय आता है, ठीक है, यानी जो फिजिकली डिसेबल बच्चा है वो पहली बार जब स्कूल आएगा तो शिक्षक को क्या करना चाहिए, ठीक। तो देखिए टीचर को क्या करना चाहिए, ऑप्शन है बच्चे को निर्योग्यता के अनुसार उसके उसे विशेष विद्यालय में भेजने का प्रस्ताव देना चाहिए। नहीं, ये तो होना ही नहीं चाहिए कि उसको अलग स्कूल में भेज दें, ये सही बात नहीं है उस बच्चे के लिए, ठीक है। उसके बाद है उसे अन्य विद्यार्थियों से अलग रखना चाहिए, ये भी अच्छा बात नहीं है कि उसको अलग सभी विद्यार्थियों से अलग रख दें। आ, सहकारी योजना विकसित करने के लिए बच्चे के माता-पिता के साथ चर्चा करनी चाहिए, हाँ ये सही है, ये कर सकते हैं। और ऑप्शन नंबर फोर में है कि प्रवेश परीक्षा नहीं, टेस्ट नहीं लेना चाहिए, ये सही नहीं है। सही क्या है, थ्री नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के चरणों के अनुसार इंद्रियगामक यानी कि संवेदी जो प्रेरक अवस्था है किसके साथ संबंधित है? तो देखिए जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएं बताई है, ठीक है। पहला है संवेदी पेशी अवस्था, ठीक है, या संवेदी प्रेरक अवस्था भी बोल सकते हैं, इसी को इंद्रियगामक इंग्लिश में सेंसरी नोट्स स्टेज भी बोलते हैं। दूसरा वाला है प्राक संक्रियात्मक अवस्था जिसको प्री ऑपरेशनल बोलते हैं। फिर है ठोस यानी कि मूर्त संक्रियात्मक अवस्था जिसको कंक्रीट ऑपरेशनल बोलते हैं। और फोर्थ में होता है औपचारिक संक्रिया की अवस्था जिसको फॉर्मल ऑपरेशन कहते हैं। तो अभी संवेदी प्रेरक का पूछ रहा है तो ये कितना एज से होता है? तो ये जीरो से टू, ठीक है, जीरो से दो साल के बीच होता है। तो इसमें क्या होता है, बच्चे क्या करते हैं इस अवस्था में? तो ऑप्शन में देखिए अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण या तार्किक रूप से समस्या समाधान। देखिए जीरो से दो साल यानी दो साल का बच्चा तो बहुत छोटा होता है, वो थोड़ी ना तर्क वितर्क ये सब कर सकता है, समस्या समाधान थोड़ी कर पाएगा, विकल्पों के निर्वचन और विश्लेषण एनालिसिस ये सब थोड़ी वो कर पाएगा, अभी छोटा बच्चा है ना। सामाजिक मुद्दा अभी तो समाज के बारे में ठीक से जाना भी नहीं होगा बच्चा, तो ये सब तो होगा नहीं, होगा क्या? ऑप्शन नंबर वन। देखिए इस तरह से एलिमिनेट करके भी आप लोग आंसर को सही टिक कर सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन आप लोग को ये पता होना चाहिए कि कौन सी अवस्था कितना एज का है, ठीक है। 25 नंबर का क्वेश्चन है, मानव व्यक्तित्व परिणाम है, किस चीज का परिणाम है? मानव व्यक्तित्व यानी हम लोग बोल सकते हैं विकास यानी डेवलपमेंट। डेवलपमेंट क्या है तो आप लोग पढ़े ही हैं, ठीक है। जो डेवलपमेंट है वो आनुवांशिकता और वातावरण दोनों का अंतःक्रिया है, ठीक है ना, यानी कि हेरेडिटी और इन्वायरमेंट दोनों का। तो यहाँ ऑप्शन नंबर टू करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 26 है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है, क्योंकि व्यक्तिगत रूप से ध्यान देने का मतलब है कि टीचर को हर एक स्टूडेंट पर ध्यान देना है। तो क्यों महत्वपूर्ण है ये? तो देखिए शिक्षार्थी हमेशा समूह में ही बेहतर सीखते हैं, ये सही बात नहीं है कि ग्रुप में रहेंगे तो ही अच्छा से सीखेंगे। शिक्षक परीक्षण कार्यक्रमों में ऐसा ही बताया गया है, शिक्षण कार्यक्रम में बताया गया है, इसलिए ऐसा करना चाहिए, नहीं ये भी जरूरी नहीं है। आ, उसके बाद है, इससे प्रत्येक शिक्षार्थी को अनुशासित करने के लिए शिक्षकों को बेहतर अवसर मिलते हैं। हाँ ये हो सकता है, लेकिन ऑप्शन नंबर फोर देखिए, बच-, बच्चों की विकास दर भिन्न भिन्न होती है और वे भिन्न भिन्न तरीकों से सीख सकते हैं। यहाँ पे फोर नंबर जो ये ज़्यादा करेक्ट है, ठीक है। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि ब-, जो बच्चों हैं उनकी विकास दर भिन्न भिन्न, सभी बच्चों की विकास दर भिन्न भिन्न है, तो वे भिन्न तरीकों से सीख सकते हैं, अलग-अलग तरीका से वो सीखेंगे, इसीलिए सब पर अलग-अलग ध्यान देना जरूरी है।
अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, निम्नलिखित में से कौन सी समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है? ठीक है, तो देखिए समस्या समाधान का पहला चरण, तो पहला चरण क्या है? तो वो है समस्या के प्रति जागरूकता, ये सबसे पहला चरण है। ठीक है, क्योंकि हम लोग को पता रहना चाहिए समस्या कैसा है, उसके प्रति जागरूकता तो होना चाहिए। सबसे पहला तो यही चाहिए कि कैसा समस्या है उसके प्रति जागरूक होना चाहिए। अब जैसे मान लेते हैं कि सांप आ गया, ठीक है, और जाएंगे सांप को पकड़ लेंगे तो वो काट भी तो सकता है, जहरीला सांप अगर होगा तो, तो प्रॉब्लम हो सकता है। तो जागरूकता होना चाहिए कि अगर सांप आ गया है तो उससे हम लोग को कैसे दूर रहना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का क्षेत्र है? देखिए सीखने का क्षेत्र आनुभविक, भावात्मक, आध्यात्मिक या व्यावसायिक। देखिए हम लोग यहाँ पे सबसे सही आंसर देखेंगे तो सबसे सही जो है आनुभविक, यानी कि अनुभव के साथ, अनुभव के साथ जो सीखते हैं वो सबसे अच्छा है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर वन जो है वो करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, जब बच्चा कार्य करते हुए उबने लगता है, ठीक है, यानी बोर होने लगता है बच्चा, अगर बोर होने लगता है तो यह इस बात का संकेत है कि बच्चा अगर बोर हो रहा है तो इसका मतलब क्या है, संभवतः कार्य यांत्रिक रूप से बार-बार हो रहा है या बच्चा बुद्धिमान नहीं है। देखिए अभी हम क्या बताए थे कि बच्चा को तो दोष देना ही नहीं है कि बच्चा बुद्धिमान नहीं है, बच्चा है बुद्धिमान, बच्चा में सीखने की योग्यता नहीं है, ये भी गलत बात है, बिल्कुल योग्यता है बच्चे में सीखने की। ठीक है, बच्चे को अनुशासित करने की जरूरत है। अगर वो बोर हो रहा है इसमें अनुशासन का तो कोई मतलब नहीं है, बोर हो रहा है पढ़ने में इसमें अनुशासन थोड़ी है। बोर क्यों हो रहा होगा? तो ये वो इसलिए हो सकता है क्योंकि जो कार्य हो रहा है वो बार-बार हो रहा है, मतलब एक ही टाइप का कार्य जो है वो बार-बार हो रहा होगा, इसीलिए वो बोर हो रहा है। इसीलिए क्या करना चाहिए, अलग-अलग टाइप का काम करवाना चाहिए या फिर जो अधिगम का तरीका है उसको अलग-अलग टाइप से सिखाना चाहिए। ऐसा नहीं कि बार-बार एक ही टाइप का चीज़ को करवाया जाए, इससे बच्चे बोर होते हैं। ठीक है, तो यहाँ ऑप्शन नंबर जो वन है वो करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रायः शिक्षार्थियों की त्रुटियां, यानी कि अगर बच्चे जो है गलती करते हैं, त्रुटि मतलब क्या होता है गलती, तो जो उनकी गलतियां हैं की ओर संकेत करती है, मतलब शिक्षार्थियों की त्रुटियां क्या बताती है, स्टूडेंट्स का जो मिस्टेक है वो क्या बताता है, वे कैसे सीखते हैं ये बताता है, या यांत्रिक अभ्यास की आवश्यकता है कि उन लोग को और ज़्यादा अभ्यास अभी करने का ज़रूरत है, या सीखने की अनुपस्थिति है, या शिक्षार्थियों को सामाजिक आर्थिक स्तर, ये बता रहा है। तो देखिए यहाँ पे त्रुटि अगर है, मतलब गलती अगर बच्चा कर रहा है, इसका मतलब क्या है कि उसको अभी और काम करने का जरूरत है, क्योंकि अभी वो गलती कर रहा है, यानी उसको और अभ्यास करना है, उसको और प्रैक्टिस करना है, यानी यहाँ ऑप्शन नंबर जो टू है वो करेक्ट होगा कि उसको यांत्रिक अभ्यास की आवश्यकता है, उसको और भी अभ्यास चाहिए। ठीक है, तो ये सीडीपी का तीस क्वेश्चन हो गया फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग jtet का तैयारी करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। इस तरह की और भी इंपॉर्टेंट वीडियो इस चैनल में आती रहेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।